तो जब से जॉन वीक मूवी रिलीज हुई ये टेटर्स के अंदर तो अभी इसके सवाल उठता है कि अपने बॉलीवूड के अंदर एजी कौन सी मूवीज है जो इसको टक्कर दे सकती है नीशी गांत कामत अपने नाम तो सुना ही होगा ये एक वन ओप तो बेश डेक्टर है जिन्होंने बॉलीवूड सिनिमा के अंदर अच्छी से अच्छी मूवीज दी है नहीं मूवीज बलकि अपने टेलेंट के वज़े से अपने एक्टिंग वज़े से उन्हें के साथ इंडियन कल्चर के साथ और इंडियन बॉंडिंग के साथ ये मूवी आपको अच्छा कासा मजा एंटिटेंड्मेंट और जोन वी को अला याद जरूर देगी देखिए नीशी कांत कामत आज हमारे बीच में होते ना तो मैं कारणटी से कहता कि इसके और भी की है रोकी हैंड्सम देखें मूवी आपको मैं हाइली रिक्रेमेंट करूंगा आप जा किसके अभी जाके वोच कर लेजिए आपको मिल जाएगी आसानी से आप थोड़ा सा ढूंडिये परचार कीजिए आपको मिल जाएगी सबसे बड़े जो इसको पोजिटिव पोइंट लोगों को हायर करने वाली एबिलिटी है इसके अंदर और हमको इस पॉइंट पर नजबंदाज नहीं कहना चाहिए कि जोन अब्रहां ने भी अपना यहां पर अच्छा का सा काम दिया है कि जिस तरह से यह इस यूनिवर्स के अंदर कहानी बेटती है कहानी कि अगर आपन चोटी संरी ले तो आप पताते कि तो यहां पे जोन अब्रहां एक असासेयन होता है यह एक मिलिकर होता है जोifieकिक में कव सते हैं और अमयो एक मार तेा जले रहता है चाहिए कर दव्याव गपी चू अंपनाटियाऊ एक बच्चिय होेटे ऊपने हो जलेती है अग को human trafficking को लेके, देखिए, जिस तरह से इन्होंने casting भी किये, उसी तरह से इन्होंने location के भी अच्छी चूज किये है, cinematography भी इसमें आपको हार एक point पर visually अच्छे तरह से treat करते ही दिख जाएगी, इनकी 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 राइटिंग को स्मार्टली की गई होती है, कि हरकोई इस audience को कनेट कर पाए, और जो हलका हलका सोच है या अपना दिमाग चला है, तो उसको यह mind blowing लगे, और देखिए, अगर आप यह movie देखने जारे होना, तो यह बात जरूर सोच लेना, कि यह movie 2016 के अंदर release हुई थी, कि यहां पर आपको नौरा फते भी देखने को मिलती है, या आप सोच सकते हो कि अभी पहले से नहीं, बहुत पहले से, यहां तक कि जोन अब्रहाम नौरा फते और टी सीरीज, या एक तरह से मर्ज होते हैं, अगर वो आए तो एक नएक movie के अंदर या एक नएक सौंग के अंदर यह देखने को मिल जाएंगी, रोकी हैंडसम की जो सौंग से हमको ज्यादा डिश्टब तो नहीं करते हैं, अच्छे सारा से अच्छे खासे रहते हैं, डायलोग भी इसके अच्छे खासे हैं, आपको इसे बिना बात की डायलोग्स नहीं लगेंगा, मगर जो नब रहन का कम डायलोग से जो भी है, खतरनाक है, देखिए अगर आप इंडियन फिलिम्मेकर की किलास ले रहे हो, कुछ सीखना चाते हो, तो निशिकांत कामत से सीखो, कि किस तर से एक कम बजट में रहते हुए, अच्छी आसी मूवी कैसे बनाई जाए, यह इनका एक साइध, बोल सकता हूँ कि अगर यह आज हमारे बीच में होते हैं तो रोकी हैंडिया का यूनिवर्स तो बनी रहा होता, और इसके और पार्ट्स हा रहे होते, क्योंकि मूवी को उन्होंने पता ही है, इसके और पार्ट्स निकाले जाए, और ओर ज़्यादा ग्रेप किया क्योंकि उन्होंने फ्यूचर पहले प्रेटिक कर लिया था, कि आने वाले इंडिया के लिए क्या मांग होने वाली है, जो कि यह इनको दिखने वाला था, देखिए, फाइनल ओपिनियन पर मैं अपने आउँ, तो अगर आप मूवी देख रहा होना तो रोकी हैंड्सम आप आप ट्राय कर सकते हो, आपको आसनी से मिलेगी, ज्यादा बड़ी मूवी भी नहीं है, देखिए, मूवी बहुत ही एंगेंजिंग है, आपको बांध कर रखे कि बहुर तो बिल्कुल नहीं करेगी, शुरुवात के आपके 15-20 मिर लेगी मूवी को इतना तो चाहिए होता अपना बिल्डप करने के लिए, अपने करेक्ट करने के लिए, सब कुछ बताने के लिए, तो प्लिस इस मूवी को ट्राय कीजिए, और ऐसे अंडरेडर मूवी को आप ज़रूर देखा करें, क्योंकि इनी मूवी को अपना बोलीवूट थोड़ बहुत स्ट्रेप्स लेता और थोड़ बश्रीक्स लेना स्टार्ट करता है, तो देखिए दोस्तो यह थी मेरी वीडियो के अंदर, अगर आपको यह वीडियो पसंद आई होना, तो प्लिस का गरने आपको वीडियो को लाइक करना है, और चेन को स्ट्रेप करना न बोलना है, तो प्लिस ऐसे ज़रू करते चाहिए यहां पर आपको एसी जी वीडियो और मिर्थी रहेगी